मानसून में इम्यूनिटी का कमजोर होना आम बात है, क्या आप भी इस बरसात में बार-बार बीमार पड़ रहे हैं? चलिए जानते हैं कैसे हम अपनी इम्यूनिटी को मजबूत कर सकते हैं, ताकि इस मौसम में बीमारियों से बचा जा सके, मानसून में इम्म्यूनिटी का महत्वप, मानसून के दौरान नमी और ठंडक से हमारे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली पर असर पड़ता है। इस वीडियो में हम जानेंगे की कैसे हम अपनी इम्म्यूनिटी को बढ़ा कर स्वस्थ रह सकते हैं। इम्म्यूनिटी बढ़ाने के उपाए, गिलोई का सेवन करें, प्रतिदिन गिलोई का रस या काढ़ा पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक शम्ता बढ़ती है। विटामिन सी का सेवन, नीनबू, संतरा, आवला जैसे फलों का सेवन करें, जो विटामिन सी से भरपूर होते हैं। योग और प्राणायाम, नियमित योग और प्राणायाम से न सिर्फ शरीर बलकी मानसिक स्वास्थ्य भी बहतर होता है। अद्रक और हल्दी, अद्रक और हल्दी का सेवन करने से शरीर में सूजन कम होती है और immunity बढ़ती है। मानसून के दौरान खान-पान का ध्यान रखें। साफ और ताजा खाना खाएं। बासी और बाहर का खाना खाने से बचें। अधिक पानी पिएं। दिन में कम से कम 8-10 गिलास पानी पिए ताकि शरीर हाइडरेटेड रहे। सूप और काढ़ा, करम सूप और काढ़ा पीने से गले में राहत मिलती है और immunity बढ़ती है। अंतिन सुझाव, अपने जीवन में इन आत्तों को शामिल करें और इस मानसून में स्वस्थ और सुरक्षित रहें। चलिए मिलकर अपनी immunity को मजबूत बनाते हैं और बीमारियों से दूर रहते हैं। अगर आपको ये विडियो पसंद आया हो, तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आपको इसी तरह की और उप्योगी जानकारिया मिलती रहें।